नमस्कार साथियों, यदि आप भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। जी हां साथियों, बताना चाहेंगे पीजीटी, टीजीटी, प्राइमरी टीचर और भी विभिन्न पदों पर इनमें शिक्षक भर्ती निकली हुई है, जिनकी नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है। पूरी जानकारी आपको देंगे विस्तार से कि कहां से ये वैकेंसी निकली है। आपको मैं बताना चाहूँगा साथियों, संविदा के आधार पर यह वैकेंसी होने वाली है। जी हाँ, और ये किसी स्टेट गवर्नमेंट की जॉब नहीं है, बल्कि केंद्र सरकार के अधीन ये जॉब होने वाली है, यानी कि भारत सरकार के अधीन ये जॉब है, ये नौकरी है जो कि परमानेंट शिक्षक भर्ती परीक्षा, मतलब कि पर, परमानेंट शिक्षक भर्ती भी ये हो सकती है, लेकिन ये विभाग के ऊपर डिपेंड करता है कि वो इन्हें परमानेंट करता है या फिर उन्हें ये फिर कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर ही इन वैकेंसीज को रहने देता है। जी हाँ साथियों, सेंट्रल रेलवे यानी कि सेंट्रल इंडियन central railway में ये जॉब निकली हुई है, ये वैकेंसी निकली हुई है। बताना चाहूँगा, यदि आपने graduation या फिर डीएलएड डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन या फिर बैचलर ऑफ एजुकेशन यानी कि B.Ed स्नातक जो कि graduation है, टेट CTET क्वालिफाई किए हुए हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। फ्रेशर्स एवं एक्सपीरियंस दोनों ही अभ्यर्थियों को इनमें मौका दिया जाएगा। और महत्वपूर्ण बात आपको बताना चाहेंगे, पूरी जानकारी आगे वीडियो में कवर करेंगे कि एज लिमिट क्या मांगी गई है, प्रोसीजर क्या है, इंटरव्यू शेड्यूल क्या होने वाला है, क्योंकि साथियों बिना परीक्षा के ये आपकी जॉब है होने वाली है, जिसमें कि सिर्फ इंटरव्यू के आधार पर आपका इनमें चयन किया जाएगा। पूरी जानकारी आगे विस्तार में विस्तार से इस वीडियो में देंगे कि इसमें आयु सीमा क्या रखी गई है और आपको वेतन क्या दिया जाएगा, कितने मतलब कि कितने दिन तक ये रेगुलर आपको मतलब कि कॉन्ट्रैक्चुअल इस पर स्तर पर ये वैकेंसी होने वाली है और कहां पर आपकी जॉब लोकेशन होने वाली है। तो चलिए जानते हैं। उससे पहले यदि आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियोज आप तक पहुंचती रहे। साथियों देख सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यानी कि पीजीटी है, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यानी कि टीजीटी है, प्राइमरी टीचर यानी कि प्राथमिक टीचर यानी कि प्राथमिक शिक्षक की वैकेंसी है, जिनका इंटरव्यू शेड्यूल भी इसमें दिया हुआ है। इंटरव्यू शेड्यूल आप देख सकते हैं साथियों, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यानी कि पीजीटी का 7 मई 2024 को सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर 1 बजे तक होने वाला है। और यदि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर टीजीटी की बात करें तो 8 मई 2024 को सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक होने वाला है। वहीं पर प्राइमरी टीचर के लिए बात करें तो 9 मई 2024 को सुबह 10 बजे से 1 बजे तक होने वाला है। जी हाँ साथियों, देख सकते हैं office of the divisional railway manager जो कि Mumbai C C M C M T से निकली है, जो कि सेंट्रल रेलवे से ये पोस्ट निकली हुई है, जिसमें क्लियरली लिखा हुआ है जो कि साथ देख सकते हैं contract teacher are to be engaged on contract basis in central railway secondary school, यानी कि सेकेंडरी स्कूलों के लिए वैकेंसी होने वाली है। और साथियों मैं बताना चाहूँगा बाकी की जानकारी आप साथियों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट, जो कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट इसमें दो दी हुई है, जो कि एक तो यह है W W W dot C R dot Indian railways dot G O V dot in और दूसरी वेबसाइट ठीक उसी के नीचे है W W W dot C R Indian railways dot G O V dot in, यानी कि दोनों जो वेबसाइट है वो दोनों की दोनों सेम है। और बताना चाहूँगा जब आप इन वे-, इन ऑफिशियल वेबसाइट्स पर विजिट करते हो, इस ऑफिशियल वेबसाइट पर, तो आपको अबाउट सेक्शन में जाना है। अबाउट सेक्शन के बाद में डिवीजन सेक्शन में जाना है। डिवीजन सेक्शन के बाद में मुंबई सेक्शन में जाना है। मुंबई के बाद में पर्सनल पे आप जैसे ही क्लिक करोगे वहाँ पर आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगी। जी हाँ, अब बात करते हैं आगे की जानकारी की आखिरकार ये वैकेंसी कैसे निकली है और कहाँ से ये वैकेंसी निकली है। तो मैं क्लियरली आपके लिए मैं बताना चाहूँगा। साथियों देख सकते हैं ये सेंट्रल रेल सेंट्रल रेलवे से ये मतलब कि नोटिफिकेशन का ये पहला जो कि पेज है जिसमें लिखा हुआ है filling up post of teacher category in part time and contract contract basis in Central Railway School EM Junior College Kalyan for academic year 2024-2025. A copy of notification for filling up the post in teaching category in Group C on contract basis on Mumbai division in enclosed. जी हाँ साथियों, मुंबई डिवीजन के लिए वैकेंसी निकली हुई है और साथियों पूरी की पूरी जानकारी आपको हम बताने जा रहे हैं, देख सकते हैं आप इसमें साथियों, यानी कि ये जो नोटिफिकेशन दी गई है ये हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए दी गई है, दोनों मतलब कि लैंग्वेज प्रॉब्लम नहीं हो इसीलिए हिंदी में भी नोटिफिकेशन जारी की गई है और इंग्लिश में भी। इसमें देख सकते हैं स्थान प्रधानाचार्य central railway secondary school EM एवं जूनियर कॉलेज कल्याण के कक्ष में, यहाँ तक कि ये स्थान दिया हुआ है आपका। और अब क्लियरली पूरा का पूरा जान लेते हैं, देख सकते हैं इसमें वेतन क्या दिया जाएगा, आखिरकार कैसे अप्लाई करना है, कितनी कितनी पोस्ट इसमें दी हुई है, देख सकते हैं। PGT teacher for English subject के लिए, पीजीटी टीचर इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट के लिए, PGT teacher for business studies subject के लिए, PG studies PG teacher for account subject के लिए, PG teacher for chemistry subject के लिए, PG teacher for biology subject के लिए, TGT teacher for Hindi subject, TGT teacher for social science subject, TGT teacher for English subject के लिए है। और जिसमें TGT teacher for commerce sorry computer science subject के लिए, TGT teacher for math subject, primary teacher PRT for English and Hindi subject के लिए दोनों के लिए दी हुई है, जिसमें तीन वैकेंसी टीचर इसके लिए दी हुई है पीआरटी के लिए, जिसमें कि आपकी जो क्वालिफिकेशन वो देख लेते हैं, ट्वेल्थ पास होनी चाहिए विद एटलीस्ट फिफ्टी प्रतिशत मार्क्स के साथ में होनी चाहिए, D.Ed आपकी यानी कि टू इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए और साथ में CTET पेपर वन आपका क्लियर होना चाहिए। जी हाँ, और साथ में देख सकते हैं इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको इसमें दिए जाएंगे। यदि हम टीजीटी फॉर मैथ्स की बात करें तो उसमें छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये दिए जाएंगे, जिसमें कि आपके पास में बीएससी with PCM and B Ed या सी B.Ed और CTET ये आपके पास में होनी चाहिए। टीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए बात करें तो बीई बीटेक होनी चाहिए और इसमें भी देख सकते हैं डोएक सोसाइटी से ओ लेवल या फिर जो भी आपने क्वालिफिकेशन की हुई है वो होनी चाहिए। छब्बीस हज़ार दो सौ पचास इसमें आपको वेतन दिया जाएगा। और बाकी के आप चेकआउट कर सकते हैं, यदि आप पीजीटी के लिए अप्लाई करते हैं तो उसमें आपके लिए CTET ज़रूरी नहीं है। इसमें सिर्फ essential qualification master of degree होनी चाहिए B.Ed के साथ में, और उसमें डिग्री होनी चाहिए जिस सब्जेक्ट रिलेटेड सब्जेक्ट आप अप्लाई करना चाहते हैं। बात करना चाहेंगे पीजीटी के सभी सब्जेक्ट के लिए जो सैलरी रेम्यूनरेशन दिया हुआ है वो सभी में लगभग सेम है, लेकिन कुछ कुछ में अलग है। तो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ है, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ है, सभी में सत्ताईस हज़ार पाँच सौ है, लेकिन टीजीटी में छब्बीस हज़ार दो सौ पचास है, तो सभी में टीजीटी के लिए छब्बीस हज़ार दो सौ पचास इसमें वेतन दिया गया है। कॉन्ट्रैक्ट टीचर कैटेगरी देख सकते हैं, ये थोड़ी सी जानकारी दी गई है जिसमें कि आपको ये जानकारी ज़रूर पढ़नी है। आवेदन करने से पहले मैं अपनी सभी वीडियोज़ में ये ज़रूर कहता हूँ कि आपको आवेदन करने से पहले ध्यानपूर्वक पूरी नोटिफिकेशन पढ़नी है, उसके बाद में ही आपको आवेदन करना है ताकि कोई गलती ना हो सके, कोई भी आपसे मिस्टेक ना हो सके, ताकि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो सके। जी हाँ साथियों, बताना चाहूँगा आपको खुद वहाँ पर पहुँचना है अपने सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर के। एक बार इसे चेकआउट जरूर कीजिएगा डिवीजन डिसीजन में, और डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि बोर्ड सर्टिफिकेट भी आपका चलेगा, जो कि टेंथ का सर्टिफिकेट माना जाता है। NOC from the current employer, यदि आप किसी एम्प्लॉय यदि आप किसी कंपनी में एम्प्लॉय है, मतलब कि टीचिंग में है, तो भी उसका आपके पास में एनओसी होना चाहिए करंट एम्प्लॉयर का। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यदि कोई हो तो होना चाहिए। Academic educational qualification for every category must be from a recognise institution board, marksheets and सब सर्टिफिकेट्स होने चाहिए। Aadhaar card and PAN card जो कि आपकी आईडी है ये भी आपके पास में होनी चाहिए। साथ में देख देख सकते हैं, इसमें मैं पहले ही बता चुका हूं इंटरव्यू शेड्यूल आपका क्या होने वाला है, और शैक्षणिक योग्यता में मैं आपको इंग्लिश में बता चुका हूं, ये हिंदी में दी हुई है। मैं पहले ही कह चुका हूं कि दोनों लैंग्वेज में जिसमें आप सूटेबल है उसमें इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को आप रीड कर सकते हैं। जी हाँ साथियों, बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर है। आप देख सकते हैं इसमें फॉर्म भी दिया हुआ है, इस फॉर्म को डाउनलोड करना है और फिल करके नहीं अपने सभी डॉक्यूमेंट्स अटैच करने, फोटोकॉपीज और ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स भी ले जाने हैं आपको, ताकि आपको फिजिकली वहाँ पर आपका इंटरव्यू होगा और उसके बाद में ही शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, तभी आपका चयन किया जाएगा। जी हाँ साथियों, अच्छा और सुनहरा अवसर है क्योंकि केंद्र सरकार के अधीन ये नौकरी होने वाली है जो कि सेंट्रल रेलवे के थ्रू ये वैकेंसी है। और बताना चाहूँगा कॉन्ट्रैक्चुअल लेवल पर ये वैकेंसी है, लेकिन यदि आप इनमें सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छे अवसर खुल जाते हैं इन फ्यूचर के लिए, यानी कि आगामी भर्ती परीक्षाओं में भी आपका ये एक्सपीरियंस जो काम आएगा ये बहुत ही ज़्यादा काम आएगा और बहुत अच्छा ये वैलिड रहेगा। जी हाँ, देख सकते हैं इसमें साथियों लिखा, इसमें फ़ोटो लगानी है आपको। यदि आपने पीजी की है, डिग्री की है, B.Ed, CTET एक्सपीरियंस, तो इनमें आपको यहाँ पर ये मतलब कि फिल करने हैं, साथ में एप्लीकेशन किस पोस्ट के लिए करने हैं वो नाम लिखना है, अपना नाम है और डेट ऑफ बर्थ लिखना है, अपने पिताजी का नाम है, यदि आप वाइफ है या फिर जैसे भी आप आवेदन करना चाहते हैं तो उस हिसाब से आपको नाम लिखना होगा। देख सकते हैं रिलीजियस में धर्म है, नेशनलिटी में नागरिकता है, परमानेंट एड्रेस भी इसमें दिया हुआ है, pin code, state, contact mobile number, mail ID, community, male है फीमेल है, आप सब कास्ट आपको डालनी होगी, मैरिटल स्टेटस यदि आप मैरिड है तो या नहीं है तो। देख सकते हैं इसमें हाई स्कूल टेंथ है, सीनियर सेकेंडरी ट्वेल्थ है, graduation है, पोस्ट graduation है, यानी कि पोस्ट हाई स्कूल से लेकर पोस्ट graduation तक आपके पास में सर्टिफिकेट है तो आप आवेदन कीजिएगा। डिप्लोमा में आप देख सकते हैं D.Ed दिया हुआ है, डिग्री में B.Ed दी हुई है और साथ में एक्सपीरियंस दिया हुआ है, मार्क्स ऑफ आइडेंटिफिकेशन दिया हुआ है, बॉडी पे यदि कोई मार्क्स है तो वो भी, भी आपको इसमें लिख देना है। यहाँ पर आपको अपना प्लेस लिखना है, कहाँ से हैं आप, और यहाँ पर आपको डेट ऑफ डेट लिखनी है कि किस तिथि को आप ये फॉर्म फिल कर रहे हैं और किस तिथि को आप पहुँच रहे हैं। साइन आपको अपने करने हैं, उसके बाद में पूरा फॉर्म आपका कंप्लीट है, उसके बाद में अपने डॉक्यूमेंट्स ले जा करके वहाँ पर पहुँच जाना है उस तारीख को और आपका इंटरव्यू वहाँ पर होगा। जी हाँ साथियों, फीस इसमें कुछ भी दी नहीं हुई है और क्या इसमें साथियों आयु सीमा भी नहीं दी हुई है। क्लियरली मैं बताना चाहूँगा, यदि आयु सीमा में इसमें नहीं मांगी गई है तो आपकी मिनिमम एज पीआरटी के लिए तो 18 साल होनी चाहिए या फिर 21 साल होनी चाहिए टीचिंग के लिए। जी हाँ साथियों, मैक्सिमम एज की यदि बात करें तो मैक्सिमम एज आपकी साथियों 32 या 36 से नीचे होनी चाहिए। जी हाँ, यदि आप कैटेगरी से है तो आपको छूट दी जाएगी, वो भी उनके नियम अनुसार दी जाएगी, उनके रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग दी जाएगी। जी हाँ, यदि और कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन ऑन कीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।